Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे China focused overseas mutual funds की, जिसमें पिछले एक साल में 35 से 40 परसेंट की गिरावट आई है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई एज एन इन्वेस्टर क्या आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है और आपको क्या इसमें Invest करना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें Overseas Mutual Fund की, तो पिछले कुछ सालों से जो इंडियन इन्वेस्टर हैं वो अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करने के लिए कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं जिसके द्वारा वो अमेरिकन और चाइनीज कंपनीज में Invest कर पाए। तो इस इस रिक्वायरमेंट को देखते हुए जो Asset management कंपनीज हैं उन्होंने कुछ म्यूचुअल फंड इंट्रोड्यूस किए हैं जिससे कि वो यूएस की market और Chinese market में Invest करते हैं। जो ये इन्वेस्टमेंट है या तो डायरेक्टली स्टॉक में की जाती है, जो इन कंट्रीज के स्टॉक एक्सचेंज है वहां से वो स्टॉक्स खरीदते हैं, या वो हांगकांग जो फोकस्ड म्यूचुअल फंड है उनके द्वारा चाइनीज कंपनी में Invest करते हैं। तो डाइवर्सिफिकेशन का आइडिया तो बहुत ही सॉलिड है, लेकिन पिछले एक साल में जिन इन्वेस्टर ने China-Focused Funds में स्पेसिफिकली Invest किया है, ये कुछ म्यूचुअल फंड हैं जो कि यूएस और चाइनीज कंपनीज में Invest करते हैं। इसके अलावा भी कुछ ऑप्शंस हैं, तो अगर आप इनको डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप मेरे ये वीडियोस देख सकते हैं जो मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। तो जिन इन्वेस्टर ने खास करके चाइनीज जो म्यूचुअल फंड है उसमें Invest किया, जैसे मिराए असेट हैंगसेंग हो गया, निपॉन इंडिया ETF हैंगसेंग हो गया, इन्होंने अपने एक साल में हाथ जलाए हैं, क्योंकि ग्रोथ स्लो डाउन की वजह से पिछले एक साल में जो चाइनीज कंपनीज के जो स्टॉक्स हैं वो 35 से 42 परसेंट नीचे गिरे हैं। और अब अगर बात की जाए कि भाई आखिरकार China में इतनी ज्यादा गिरावट क्यों आ रही है, तो उसकी वजह है नेगेटिव डेवलपमेंट जो कि China में हो रही है। सबसे पहले तो Chinese government ने जीरो कोविड कोविड जो पॉलिसी है उसको अडॉप्ट कर रखा है। तो ये वायरस के कुछ केसेस भी आते हैं तो ये lockdown लगा देते हैं और इनके lockdown बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं जो कि इनकी इकोनॉमी को इम्पैक्ट कर रहे हैं। और इकोनॉमी में इतना सिवियर इम्पैक्ट है कि जो इनकी जीडीपी है लगातार गिर रही है, उसके अलावा फिस्कल डेफिसिट लगातार बढ़ रहा है और इनकी जो करेंसी है उसके ऊपर भी प्रेशर बढ़ रहा है। जो अभी इन्होंने थर्ड क्वार्टर 2022 के जीडीपी ग्रोथ के नंबर शेयर किए हैं, इसमें 3.9 परसेंट की इनकी ग्रोथ हुई है। हालांकि पिछले क्वार्टर से ये 0.4 परसेंट ऊपर है, लेकिन अगर आप इंडिया से कंपेयर करेंगे तो इंडिया की जो ग्रोथ है इस साल में 6.1 परसेंट रह सकती है पूरे साल की। तो ये काफी जो जिस स्पीड से ग्रो करते थे उसमें काफी कमी आई है, जिसकी वजह से इनके स्टॉक्स गिर रहे हैं। और इनकी जो क्रूशियल प्रॉपर्टी market है उसमें बहुत ज्यादा डिसरप्शन आ रखी है, क्योंकि जो प्रॉपर्टी डेवलपर्स हैं वो अपने लोन्स पे डिफॉल्ट कर रहे हैं, जो उन्होंने कंस्ट्रक्शन लिंक्ड अपनी यूनिट्स बेच रखी हैं उसको कंप्लीट नहीं कर रहे हैं। इसको देखते हुए जो होम लोन बोरोवर्स हैं, रिटेल जो बोरोवर्स हैं, वो अपनी इंस्टॉलमेंट ईएमआई नहीं पे कर रहे क्योंकि उनकी प्रॉपर्टी उनको नहीं मिल रही। तो इस चक्कर में बहुत ज्यादा प्रॉपर्टी का क्राइसिस आ रहा है और यहाँ पे बहुत बड़े डिफॉल्ट की आशंका है।
इन सब के अलावा मिस्टर शी जिनपिंग ये भी एक समस्या बने हुए हैं, क्योंकि इन्होंने थर्ड जो पांच साल की टर्म है उसको सिक्योर कर लिया है और जैसे ही ये अनाउंसमेंट आई कि इन्होंने थर्ड टर्म सिक्योर कर ली है तो चाइनीज जो स्टॉक market है वो नीचे गिरी, क्योंकि इन्वेस्टर डरे हुए हैं कि इनकी आइडियोलॉजी ड्रिवन मेजर्स होते हैं, जैसे कि इन्होंने अभी पीछे टेक्नोलॉजी कंपनीज के ऊपर इतना ज्यादा क्रैकडाउन किया कि बिलियन डॉलर्स की जो इन्वेस्टर की वेल्थ है वो डूब गई, चाहे वो टेंसेंट हो या जो बड़ी बड़ी IT companies हैं China में, उनके शेयर्स बहुत गिरे थे। तो आगे भी उम्मीद है कि अब सेम पर्सन पांच साल के लिए रहेगा तो ऐसे मेजर और भी ले सकता है। इसके अलावा इनका जो ताइवान को लेकर के स्टांस है उसको लेकर के भी इन्वेस्टर घबराए हुए हैं कि कभी भी यूएस के साथ इनका पंगा हो सकता है और उस टाइम पे चाइनीज जो स्टॉक market है बहुत ज्यादा गिर सकती है। जैसे अभी पीछे रशिया यूक्रेन का कंफ्लिक्ट हुआ, सिमिलरली अगर China ताइवान का कंफ्लिक्ट बिगड़ता है तो इनकी स्टॉक market और भी गिरेगी। हालांकि दुनिया भर की स्टॉक market इससे इंपैक्ट होंगी, लेकिन China में जो इकोनॉमिक इसका इंपैक्ट होगा वो सबसे ज्यादा होगा। तो इन सब बातों को देखते हुए जो भारत के कुछ म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं जो कि चाइनीज कंपनीज में लार्ज एक्सपोजर रखती है, इसमें Invest करती है, उसकी अगर आप पिछले तीन से तीन महीने से लेकर के एक साल की परफॉर्मेंस देखेंगे तो आप बहुत ही ज्यादा निराश होंगे। जैसे Axis Greater China Equity Fund, इसने पिछले तीन महीनों में 25 परसेंट की नेगेटिव रिटर्न दी है, पिछले एक साल में 36 परसेंट की। ईडलवीज का ग्रेटर China जो इक्विटी ऑफशोर फंड है, 24 परसेंट की तीन महीने में, 43 परसेंट की इसने एक साल में नेगेटिव रिटर्न दी है। मिराए असेट हैंगसेंग, ये तो एक साल पुराना फंड भी नहीं है, इसने पिछले छह महीने में 25 परसेंट की और तीन महीनों में 36 परसेंट की नेगेटिव रिटर्न दी है। तो निपॉन इंडिया ETF हैंगसेंग 25 परसेंट की तीन महीने में, 35 परसेंट की एक साल में। तो ये सभी जो स्कीम्स हैं जो China में Invest करती हैं, उन्होंने इतनी खराब रिटर्न दिया है एक साल में कि अब इन्वेस्टर सोच रहे हैं कि भाई हम क्या इन स्कीम से निकल जाएं अगर हमने इसमें Invest किया हुआ है, या क्या ये अपॉर्चुनिटी है कि भाई अगर कोई तिरतालीस परसेंट, पैंतीस से चालीस परसेंट कोई गिर चुकी है स्टॉक्स, तो आने वाले टाइम में क्योंकि चाइनीज इकोनॉमी तो अभी भी सॉलिड है और ये बढ़ती रहने वाली है, तो क्या ये एक अपॉर्चुनिटी है इस इन फंड्स में Invest करने की? तो उसके जवाब में जो एक्सपर्ट्स की ओपिनियन है वो ये है कि अगर आपका एग्जिस्टिंग एक्सपोजर है, यानी कि ऑलरेडी आपने इन फंड्स में Invest कर रखा है, तो इस टाइम पे निकलना तो बिल्कुल भी सेंस नहीं बनाता, क्योंकि जो भी नेगेटिविटी थी ऑलरेडी वो इंपैक्टेड है, बेक्ड इन है प्राइस में। तो अगर आप इस टाइम पे निकल के जाते हैं तो आप नीचे का स्कोप बहुत ही कम है, लेकिन ऊपर का स्कोप काफी हो सकता है। तो अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो इस टाइम पे आपको बेटर होगा कि आप होल्ड कीजिए, वेट कीजिए रिकवरी के लिए, यही बेटर स्ट्रेटेजी होगी। इस टाइम पे निकलना बहुत ही ज्यादा गलत डिसीजन साबित हो सकता है। लेकिन अगर बात की जाए नई इन्वेस्टमेंट की कि भाई हम अभी तक हमने Invest नहीं किया बट इतने ज्यादा ये म्यूचुअल फंड गिरे हुए हैं, क्या हमें इसमें Invest करना चाहिए? तो सबसे पहले तो आप ये चेक कीजिए कि क्या ये म्यूचुअल फंड नई इन्वेस्टमेंट एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्योंकि फरवरी 2022 में जो सेबी है उन्होंने म्यूचुअल फंड की जो ओवरसीज इन्वेस्टमेंट पर रेस्ट्रिक्शन लगाई थी, क्योंकि 7 बिलियन की लिमिट थी जो कि बहुत जल्दी क्रॉस होने वाली थी, तो इन्होंने लिमिट लगाई थी। लेकिन उसके बाद जो स्टॉक के प्राइसेस हैं इतनी तेजी से नीचे आए हैं, तो जो ये लिमिट क्रॉस करने वाली थी 7 बिलियन को, वो काफी ज्यादा उसमें थ्रेशोल्ड बच गया था। तो कंडीशनल बेसिस पे थोड़े टाइम पहले सेबी ने इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट की जो रोक थी उसको हटा दिया था। तो आपको चेक करना पड़ेगा अपने म्यूचुअल फंड हाउस से कि भाई क्या जिन फंड्स में आप Invest करना चाहते हैं वो फर्दर इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं कि नहीं ले रहे। अगर वो ले रहे हैं तो आप इसमें Invest कर सकते हैं, लेकिन आपका जो नजरिया है वो लॉन्ग टर्म होना चाहिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म रिकवरी बिल्कुल भी कार्ड्स में नहीं दिखाई देती। अगर आप सोच रहे हैं कि अभी Invest करके 6 महीने से 1 साल में आप बहुत अच्छी रिटर्न कमा सकते हैं तो हो सकता है, लेकिन on the card, on the face of it ऐसा लगता नहीं है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए, अगर आपका नजरिया 3 से 5 साल या और लंबा है, तो मुझे लगता है, या एक्सपर्ट की भी जो ओपिनियन है वो ये है कि ये जो म्यूचुअल फंड है आपको काफी अच्छी रिटर्न दे सकते हैं। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज हैं वो मेरे पर्सनल हैं। अगर आप किसी भी स्कीम में Invest करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च के बेसिस पे ही कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.